है एलो फ्रेंड्स दिस एज राजेस विल्कम स्यूं इन दिस वीडियों आज की इस वीडियो में हम आपको आज का जो मैं जोन कोई वह हम आपको दिखाएंगे और उस तो उसके लिए या तो आप डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ डिरेक्ट वहां से जा सकता है या नहीं तो यहां पर आपको यहां पर नीचे अगर स्क्रॉल करेंगे होमपेज पर तो यहां पर एक क्विज कर रहा है सबसारे क्विज इस पर आपको क्लिक करना है इस पर क्लिक करेंगे तो जितने भी क्विज़ है वह सारी यहां पर पर हो जाएंगे और जो हमारा आज का क्विज है वह हमारा यह रहा आज खेल करके आप कैनन का आप 1500 डी डी असरा आप जीट सकते हैं ठीक है केमरा तो आई खिलते हैं देखते हैं क्या कोश्चन है के खिलने के लिए प्लेणों पर क्लिक करने हैं फिर स्टार्ट बटन पर फिर देकि फर्स्ट कुश्चन आगया बोल रहा है कि से से शेख मुझबूर रहमान वस बर्त सेंचरी वाज सेलेब्रेटेड इन मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वाज दफांडर प्रेसिडेंट आप विच कंट्री मतलब सेख मुझबूर रहमान के बरेंबोल रहा है कि मार्च दोहचार बीस में उनका जन सताब्दी मनाया गया यानि कि यह बर्थ संचृटी आर वह बोल रहा कि कौंसे देश के founder President थी मतलब वो देश जब बने बना तो उस टाम में फ्रेस्ट प्रेस्टेडेंट वो बने तो वो सहusta羅 है उसका बंगलादेश बंगलादेश के वो founder President थी सेकेंड कोस्चेन है बुलडा है कि which Indian badminton player recently won the BBC in India sports women of the year award BBC India sports women of the year का award इस बार कौन से badminton player ने जीता है वो ज़िए है पीवी सिंदू ने जीता है ता पीवी सिंदू इसका सही आंसर हो जाएगा third question है बुलडा है कि which of this Bollywood actor is playing a lead role in the remake of the Govinda hit Kuli No.1 Kuli No.1 का जो remake बन रहा है यानि Kuli No.1 पहले Govinda का था अब उनका remake बन रहा है तो उसमें बुलडा है कि lead role में कौन है तो लोडे उसमें जो lead role में है वो है वरवंधवन वरवंधवन इसका सही आंसर हो जाएगा fourth question है बुलडा है कि on 23rd of March the WMO come into force मतलब 23rd March को WMO सामने आया है and a day is thus celebrated to draw attention towards weather and climate weather and climate के वाड़े में आप पर बोलता है तो explain WMO यानि की WMO का full form क्या होता है तो WMO का full form जो है World Metrological Organization है ठेक है तो World Metrological Organization इसका सही आंसर हो जाएगा फिर लास्ट कुस्चन यह बोलता है कि which city had to withdraw from hosting the Olympics in 1908 and it after and nearby volcano eruption यानि की 1908 के ओलम्पिक को कौन से मतलब city की से withdraw कर लिया गया जब मतलब आसपास एक volcano eruption हुआ था इसके कारण वहां से 1908 का जो ओलम्पिक है वो उस city से withdraw कर लिया गया था तो यह जो है रोम है इटली के राजानी रोम रोम इसका सही आंसर हो जाएगा ठेक है तो इस तरीके समने पांचो कुस्चन का सही जवाब दिया है पांचो कुस्चन का सही जवाब देख करके यहां पर देखे वेल डन यू आर इलिजबल टो विन केनन फिप्टिन एंड़ डी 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 एसलार और विनर जो है वो तीस अप्रेल को एननस होगा तो आप भी इसको खेलिए और आप भी इसमें पाटिस्पेट कर लिए इस ड्र तो चैनल को सब्सक्राब जबूर कीजिए तो ठीक है फ्रेंड्स थेंक यू